मेंटर के माध्यम से मैंने जितनी भी सारी चीज़ें समझी वो मैंने एक सरल भाषा में समझी।
जी।
फ्रेम करने का मेरा एक ही उद्देश्य रहा कि जो चीज़ आंखों के सामने बार बार आती रहती है तो कुछ अलग ही उसका प्रभाव पड़ता है। नॉलेज तो एक एक शब्द में था उसमें, जितने कोर्स हो सके मैं उसको अपने ध्यान में लाके उनको एक अच्छे तरीके से कर सकूं। इक्कीस से बाईस के समथिंग कोर्स करे और उसमें से मैंने दस फ्रेम इस तरीके से मैंने बनवाई। काम कोई मुश्किल नहीं होता है, उसको आसान करना अपने हाथ में होता है।
दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं बहुत ही दिलचस्प चीज। आपने फिल्मों के लिए दीवानगी देखी होगी, गानों के लिए लोगों में क्रेज देखा होगा, लेकिन आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि freedom app के कोर्सेज के लिए कितनी दीवानगी है, कितना क्रेज है, कितना जुनून है। आज मैं आपको मिलवा रहा हूं रतलाम जिले के रहने वाले गुजर बड़िया इनका गांव है, मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं Gulab Singh. इन्होंने तीन महीने का सब्सक्रिप्शन था और इस तीन महीने में उन्होंने पूरे इक्कीस कोर्स देखे हैं, इक्कीस कोर्स।
जी जी
और इक्कीस कोर्स को देखने के बाद उन्होंने सर्टिफिकेट को इस तरह डिस्प्ले किया। ये देखिए आप, उन्होंने सारे जो कोर्सेज हैं उनके सर्टिफिकेट लिए हैं, उनको डिस्प्ले किया है। तो Gulab Singh जी से जानते हैं कि क्या चीज उनको लगी खास कोर्सेज में जो उन्होंने तीन महीने के वक्त में इक्कीस कोर्सेज को देखा और सर्टिफिकेट को फ्रेम करवाया, अपने घर में डिस्प्ले किया है। तो Gulab Singh जी, आपका स्वागत है फ्रीडम प्लेटफॉर्म पर।
जी नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Gulab Singh जी, सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगा कि ऐसी क्या चीज लगी कि आपने इक्कीस कोर्स देखे?
मुझे आ, ये चीज़ लगी कि आ, मैंने उसमें जो सिलेक्ट करा कृषि से संबंधित, जिसमें मुझे इंटरेस्ट था उससे संबंधित मैंने चाहा कि जितने कोर्स हो सके मैं आ, उसको आ, अपने ध्यान में लाके उनको एक अच्छे तरीके से आ, कर सकूं।
जी। जी।
उसके माध्यम से मैंने जितने भी कोर्स करे उसमें सारे कृषि से संबंधित ही है, अदर कोई कोर्स नहीं है उसमें। और जैसे मुर्रा डेयरी फार्मिंग का कोर्स उसमें मैंने मेन समझा, बाकी सारे मेरे लिए तो मेन ही है, प्रमुख है सारे सारे कोर्सेज।
जी। जी वो आपने एक बिजनेस चुना है मुर्रा को, तो बाकी कोर्सेज तो आपने सारे देखे हैं।
जी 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 बिल्कुल, मैंने वो एक क्या कहते हैं, एक मेन उद्देश्य मेरा मुर्रा डेयरी फार्मिंग के लिए है। लेकिन मैंने सोचा कि मुर्रा डेयरी फार्मिंग के साथ अपन कृषि का कार्य भी करते हैं तो क्यों ना हम इंटरग्रेटेड करके कोर्स है, उसमें फसलों का किस तरीके से बोया जाता है, किस तरीके से उसका रख रखाव सीजन के माध्यम से, किस सीजन में कौन सी फसल, उनको क्या दवाई देनी होती है, कैसे उसका रख रखाव वो किया जाता है, उसकी केयर करी जाती है फसलों की, उसके माध्यम से पशुओं को पाला जाता है।
जी जी
और सिंपली ये चीज़ सामने आती है कि कृषि और पशुपालन का जो मेल मिलाप है या वो एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं।
जी।
निश्चिंत ही उसको देखकर मैंने ये सारे कोर्स करना उचित समझा, क्योंकि इसके लिए मुझे कहीं अलग से और कोई इन्फॉर्मेशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जितने भी कोर्स मैंने करे वो सारे इससे संबंधित है। जिस क्षेत्र में मैं क्षेत्र के अंदर या उसके माध्यम से उसमें मैं इंटर करना चाहता हूँ, और जो मैंने इंटर करा है, मेरा कार्य प्रोसेसिंग में चल रहा है पूरा डेयरी फार्मिंग को लेकर, तो कृषि से संबंधित सारी चीज़ें इसमें आती है, तो मैंने ये सारे कोर्स करना उचित समझा।
तो ये जब कोई कोर्स देखना शुरू करता है उसकी ड्यूरेशन तीन से चार घंटे की होती है हर एक कोर्स की। तो आप जब कोर्स शुरू करते थे देखना तो उसमें कौन सी चीज़ आपको अच्छी लगती थी, क्या चीज़ कोर्स में, जैसे कि अ, अगर कोई व्यक्ति फिल्म देखने जाता है, किसी को एंटरटेनमेंट पसंद आता है, किसी को अ, जो रोमांटिक मूवीज पसंद आती है, तो आपको इन कोर्सेज में क्या चीज़ अच्छी लगी, कौन सी वो नॉलेज थी, कौन सी बात थी जो आपको लगातार ये कोर्स देखने के लिए आपको प्रेरित करती रही?
जी, नॉलेज तो एक एक शब्द में था उसमें, बाकी उसके लिए मैं कोई शब्द बयां नहीं कर सकता, क्योंकि जितनी भी जानकारी उसमें दी गई थी और मेरे स्वयं के विवेक से भी मैंने उन चीज़ों को समझा, क्योंकि मैं इसी सेक्टर में मेरा बचपन और ये उम्र हो गई मेरी थर्टी थ्री इयर्स की, तो मैंने जब से होश संभाला कृषि के क्षेत्र में मैंने सारे काम देखे हैं, परखे हैं और उनको मैंने प्रैक्टिकल रूप से करा है।
जी। जी।
तो उसमें सारी चीज़ें मुझे तो एकदम सबसे सभी सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी।
तो कोर्स में जो मेंटर्स थे हमारे, जो कोर्स में मेंटर है, freedom app के कोर्सेज है, उनमें जो मेंटर ने जो चीज़ बताई, जैसे आपको मुर्रा डेयरी फार्मिंग का आपने प्रोजेक्ट शुरू किया है, तो उसमें जो मेंटर ने जो आपको बताया, और दूसरे कोर्स है जैसे कि ऑयल मिल का बिजनेस है या इंटीग्रेटेड फार्मिंग का कोर्स है, तो मेंटर ने जो चीज़ें बताई वो आपको कितनी समझ आई, उसको लेकर क्या कहना कहेंगे आप?
जी। जी जी जी, मेंटर के माध्यम से मैंने जितनी भी सारी चीज़ें समझी वो मैंने एक सरल भाषा में समझी, मुझे उनकी भाषा भी समझ में आई और मैं उसको प्रैक्टिकली तरीके से मैंने समझा, सुना और मैंने कॉन्स्टेंटली उसको video को देखा और बहुत अच्छी जानकारी उसमें मुझे देखने को देखने को मिली।
जी।
क्योंकि मैं हर बार ये चीज़ें इस प्रकार की चीज़ें इग्नोर नहीं करता हूँ, जहाँ पर कुछ न कुछ और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिलता है, तो मैं उस चीज़ को कतई छोड़ता नहीं हूँ।
Gulab Singh ji, आप अपनी एजुकेशन के बारे में बताएं लोगों को कि आप कहाँ तक पढ़े हैं, ताकि वो समझ पाएं कि आपने इतने सारे कोर्सेज देखे उसके पीछे क्या कहानी
जी, मेरा एजुकेशन भी इतना ज़्यादा नहीं है, एम एस सी केमिस्ट्री से मेरा अभी चल रहा है।
है। एम एस सी केमिस्ट्री से चल रहा है आपका?
केमिस्ट्री, जी जी जी, एम एस सी चल रहा है जी, भोपाल यूनिवर्सिटी, भोज भोज यूनिवर्सिटी भोपाल।
जी। कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं आप? भोपाल। जी।
जी जी, तो वैसे इसमें ये चीज़ मायने नहीं रखती कि आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या है, आपको किसी भी चीज़ को करने की चाह और आपका उद्देश्य, आपकी बुद्धि में प्रतिबद्धता और उद्देश्य आपका मेन होना चाहिए कि हमें इस लक्ष्य को करना ही है, तो आप कैसी भी विकट स्थिति आएगी तो आप उस लक्ष्य को पा सकते हैं।
जी। तो Gulab Singh ji, ये जो कोर्स आपने देखा, इसमें जो चीज़ें बताई गई है वो आपको पूरी तरह से समझ आई?
जी
जो हमारे जो दर्शक हैं, जो फ्रीडम प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं आपको, वो कोर्सेज देखेंगे तो उनको एकदम समझ आएगा क्या चीज़, उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
जी जी मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से यही कहना चाहूँगा, जितने भी व्यवसाय के रूप में अगर अपना काम या व्यवसाय करना चाहते हैं, उन सभी के लिए मेरा एक ही सजेशन है कि काम कोई मुश्किल नहीं होता है, उसको आसान करना अपने हाथ में होता है। कोई काम अपने आप में मुश्किल नहीं होता है। तो मैं समझता हूँ कि काम को अगर अच्छे तरीके से किया जाए और उसको बिना किसी प्रेशर के और अपने दिमाग से अगर किया जाए तो कोई उसमें असफलता नहीं मिलेगी, आपको सफलता ही मिलेगी।
ये जो आ, सबसे बड़ी चीज़ कि आपने सारे कोर्सेज को देखा, सर्टिफिकेट हासिल किया, उसके बाद फ्रेम करवाने के पीछे क्या सोच थी आपकी कि फ्रेम करवाया, क्योंकि इसमें आपकी बहुत सारा एक जुनून दिखता है, एक जो आपका नॉलेज के लिए आपका जो रिस्पेक्ट है वो दिखता है, क्योंकि आपने बहुत अच्छे से सबको फ्रेम करवाया है।
जी, फ्रेम करने का मेरा एक ही उद्देश्य रहा कि जो चीज़ आंखों के सामने बार बार आती रहती है तो कुछ अलग ही उसका प्रभाव पड़ता है। उसी के माध्यम से मैंने सारे कोर्स, बाईस कोर्स मैंने करे, इक्कीस से बाईस के समथिंग कोर्स करे और उसमें से मैंने दस फ्रेम इस तरीके से मैंने बनवाई, क्योंकि इन फ्रेम को मैं अपने घर में लगाकर जो भी मेरा उद्देश्य है, जितनी भी ये फ्रेम मैंने लगाई है, मेन उद्देश्य मेरा इनका यही है कि इनको फोकस करूं। एक के बाद एक कोर्स मैंने किया, उसके बाद मैं इसको आगे की ओर ले जाऊं। सबसे पहले मेरा मुर्रा डेयरी फार्मिंग के लिए है, उसके बाद जितने भी कोर्स है, कच्ची घानी का हुआ और हाइड्रोपोनिक का हुआ, ये सारी चीज़ें मुझे करनी है।
जी। तो ये आ, मैं दर्शकों को दिखाना चाहूँगा कि जैसे इन्होंने कोर्स किया है, Mister Gulab Singh successfully completing the Freedom App online course on the topic of rooftop solar plant, create your own power. तो ये देखिए इन्होंने किस तरह से इस पूरे कोर्स को देखा है, इसके बाद सर्टिफिकेट हासिल किया और कितना ही ब्यूटीफुली इसको उन्होंने डिजाइन करवाया है। और उसके बाद जो सबसे खास चीज़ है कि अपने घर में इसको डिस्प्ले किया है। ये एक जो फ्रीडम प्लेटफॉर्म पर जो कोर्सेज अवेलेबल है, जो नॉलेज अवेलेबल है, उसके लिए रिस्पेक्ट शो करता है और एक जो क्रेज है, एक कह सकते हैं कि उसके लिए एक दीवानगी है, वो यहाँ पर दिखती है कि कितना बेहतरीन जो वहाँ पर कंटेंट है, कोर्स है, वो आपको कितना अच्छा समझ आता है, कितना आपको अपील करता है, कितनी बेहतर ढंग से उसमें आप चीज़ें सीख सकते हो। तो ये जो तमाम फ्रेम है, यहाँ पर जो सर्टिफिकेट्स है, ये इसी बात को पुख्ता करते हैं, इसकी तस्दीक करते हैं। तो Gulab Singh ji, आपने इतने कोर्सेज देखे, इक्कीस कोर्सेज आपने देखे हैं, दस के फ्रेम बनाए, आपका बहुत धन्यवाद। आपने freedom app को इतना अच्छे से समझा है, इसका जो नॉलेज है उसको अपने जीवन में शामिल किया है। तो हमारे जो दर्शक देखने वाले हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे, अगर वो freedom app पर कोर्स देखना चाहते हैं तो उनको उनके लिए क्या कहेंगे आप?
जी, इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं उन सभी लोगों को यही कहना चाहूँगा कि आप अगर कोई बिजनेस करना चाहते हैं, छोटे स्तर से लेकर बड़े स्तर तक सारे कोर्सेज पर अवेलेबल है। आप जिस भी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, मान लीजिए आप कृषि क्षेत्र से है, व्यावसायिक क्षेत्र से है और शिक्षा के क्षेत्र से, अन्य भिन्न भिन्न क्षेत्रों से आप हैं, तो आप इसके ऊपर आपको सभी प्रकार के कोर्स अवेलेबल हो जाएंगे और आपको सरल और सुलभ भाषा में आपको बताया जाएगा और समझाया जाएगा, जिससे आप आगे प्रेरित होकर अपना कोई नया बिजनेस चालू कर सकते हैं।
धन्यवाद गुलाब जी, आपने बहुत आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा और सबसे खास बात आपकी अच्छी लगी कि आपने नॉलेज को इतना रिस्पेक्ट दिया, जो बहुत दिल को छूने वाली बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी सर, बिल्कुल।
freedom app, फ्रीडम फैमिली की तरफ से, तमाम लोगों की तरफ से आपको धन्यवाद। और हमारे जो
जी जी सर, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जो सी ई ओ हैं कंपनी के, freedom app के सी एस सुधीर सर, उनकी तरफ से आपको बहुत बहुत thank you, बहुत गुड विशेष।
जी जी।
आपका जो नया प्रोजेक्ट है मुर्रा डेयरी फार्मिंग का, वो कामयाब हो, ये हम दिल से दुआ करते हैं।
जी जी। जी बिल्कुल सर।
तो दोस्तों, ये कहानी है रतलाम जिले के रहने वाले Gulab Singh की, जिनका गांव है गुजर बरड़िया, जिन्होंने इक्कीस कोर्स देखे, उस नॉलेज को उन्होंने रिस्पेक्ट किया, उस नॉलेज को उन्होंने अपने जीवन में अपनाया है। इक्कीस कोर्स में से उन्होंने खुद के लिए एक कोर्स को चूज किया है, मुर्रा बफेलो डेयरी फार्मिंग, जो खुद वो शुरू करने वाले हैं। इसके अलावा जो बाकी कोर्सेज उन्होंने देखे हैं, जो नॉलेज हासिल किया है, उसको भी वो आने वाले वक्त में अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे, अपनाएंगे। तो आप भी freedom app को डाउनलोड कर लीजिए, कोर्सेज को देखिए और समझिए कि आपकी लाइफ में आपको क्या करना है और उसके लिए जो गाइडेंस चाहिए, जो नॉलेज चाहिए, वो आपको मिलेगा freedom app पर। तो बिना देर किए आप freedom app को डाउनलोड कर लीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को लाइक और शेयर जरूर करें, ताकि जो दूसरे लोग हैं वो भी समझ पाएं कि freedom app पर कितना बेहतरीन कंटेंट है, कितना अच्छा वहां पर नॉलेज है और कितना बेहतरीन वहां पर गाइडेंस है। ये तमाम चीजें जब आपको मिलेगी तो आपकी जिंदगी में बदलाव का दौर शुरू होगा और आप बहुत अच्छे से आर्थिक तौर पर सक्षम बनेंगे, अपनी जिंदगी में एक नई शुरुआत कर पाएंगे। तो आपसे मुलाकात होगी नई कहानी के साथ, किसी नए फ्रीडम हीरो के साथ, नए फ्रीडम वॉरियर के साथ, जो अपनी जिंदगी की बद, जिंदगी को बदलने की जद्दोजहद में लगे हैं, जंग में लगे हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, दीजिए इजाजत, नमस्कार।